Hey everyone, myself Yogesh Chandra Shukla, your biology faculty. आप लोगों का बहुत स्वागत है आज के सेशन पे। और आज हम बात करने जा रहे हैं NEET 2023 के Expected Cut off में। सभी बच्चे जानते हैं NEET 2023 का पेपर हो चुका है और चूंकि पेपर हो चुका है तो अब बच्चों के दिमाग में हजारों सवाल हैं, क्योंकि आ, ये इतनी उलझन भरा सवाल है भी सच में कि हमारे कितने मार्क्स आएंगे तो सिलेक्शन हो जाएगा और किस मार्क्स में कहां कहां कॉलेज मिलेगा। हालांकि ये कि बहुत छोटा सा सवाल नहीं है, बहुत बड़े सवाल है, बहुत बड़ा एनालिसिस लगता है इस शब्द में, लेकिन मैं आपको इसे एकदम बहुत सामान्य भाषा में आज मैं आपको बताऊंगा। यदि आपको इसका डिटेल वर्जन जानना है तो कमेंट सेक्शन पे आप मुझे बताना, तो मैं आपको इसे टुकड़े टुकड़े वाइज में कि इतने नंबर में इस कैटेगरी में कितने आ, कौन सा कॉलेज मिल सकता है, या फिर जैसे बहुत सारे बच्चे जनरल कैटेगरी में है उसमें से ईडब्ल्यूएस को कितने में मिल सकता है, ओबीसी को कितने में मिल सकता है, एसटी एससी कैटेगरी में है तो किसमें मिल सकता है, फिजिकल हैंडीकैप है अगर आप तो आपको किस कॉलेज को कितने नंबर में मिल सकता है। ये एक अलग अलग चीजें 2023-22 का कंपेयर करके हम एक डेटा निकाल सकते हैं। लेकिन फिलहाल एक सामान्य सी बात करते हैं कि अगर ये पेपर जो आया है इस पेपर में टफ पैटर्न, आसान क्वेश्चन के चांसेस और भी बहुत ऐसी चीजें हैं। पिछले साल का पेपर, इस साल का पेपर, टॉपर्स की रैंकिंग, पेपर कैसा आया था, इन सब चीजों के आधार पर एक ऐसा नंबर बताना होता है, एक वो गैम्बलिंग टाइप का होता है कि नंबर सेट करना होता है कि इस नंबर के उस पार बच्चे गवर्नमेंट कॉलेज पा जाएंगे और इस कॉल इसके इस पार जो है वो गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलता है। इन सब चीजों को जानने से पहले मैं एक बात आपको बता दूं कि भारत में सीट कितनी है। पिछले साल तिरानवे हजार सीट थी टोटल कुछ एमबीबीएस की, और इस साल एक लाख चार हजार सीट है, जिनमें से लगभग लगभग पैंतीस से चालीस हजार के आसपास, पैंतीस पैंतीस छत्तीस हजार के आसपास लगभग हम कह सकते हैं मोटा मोटा ये गवर्नमेंट की सीट इस साल है। इनमें से कुछ प्राइवेट कॉलेज की सीट भी है और इनमें से कुछ जो है सेमी गवर्नमेंट की भी सीट है, सभी अलग अलग तरीके की सीट है। मैं पैंतीस से छत्तीस हजार इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हर साल कुछ जगह की मान्यताएं बढ़ जाती हैं, कुछ सीट बढ़ जाती हैं, हर साल कुछ कम भी हो जाती है, इसलिए मोटा मोटा पैंतीस से छत्तीस हजार सीट जो है गवर्नमेंट की है। अब अगर पैंतीस से छत्तीस हजार सीट है तो इतने में पिछले साल में क्या सिलेक्शन हुआ था? पिछले साल का पेपर टफ आया था और पिछले साल के जो अंतिम ऑल इंडिया का जो कट ऑफ था वो 590 मार्क्स का था। 590 नंबर पे आखिरी एमबीबीएस का सिलेक्शन हुआ था जनरल कैटेगरी का, ऑल इंडिया कोटा का। स्टेट वाइज नहीं कह रहा हूं, स्टेट वाइज सबका अलग अलग होता है। जैसे यूपी बिहार का कट ऑफ इससे भी ज्यादा होता है, राजस्थान का कट ऑफ इससे भी ज्यादा होता है, ठीक है। लेकिन छत्तीसगढ़ हो गया या फिर बंगाल हो गया या फिर सिक्किम हो गया, यहां का कट ऑफ ऑल इंडिया से कम आता है। तो वो स्टेट स्टेट और आपकी किस्मत पे डिपेंड करता है कि आप कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं।
फिलहाल ऑल इंडिया कोटा की बात करते हैं क्योंकि लगभग सभी जगह इसी कोटा पे सिलेक्शन होता है, इसलिए मैंने आपको इतनी सारी चीजें इसलिए बताई कि सीट इतनी है, सिलेक्शन इतने पे होता है, पिछले साल इतना हुआ था। ये सारी चीजें बताने के पीछे रीजन ये कि ये सारी चीजें मैटर करती हैं NEET 2023 के कट ऑफ सेट करने पे। ये चीज मैं फिर, फिर किसी दिन और आपको डिटेल में बता दूंगा कि ये सेट कैसे हुआ और कैसे हम इसको डिस्कशन कर सकते हैं। फिलहाल एक शब्द आपको बताना है, एक नंबर आपको बताना है कि इतना नंबर आएगा तो आप श्योर हैं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आप इस इस स्टेट से बिलोंग करते हैं तो भी आपको छोटा छोटा मोटा मोटा बात बता देता हूं मैं आपको। जैसे इस साल जो मुझे एग्जाम के आ, मतलब जो लेवल था और जो बच्चों के सिलेक्शन, जैसे इस बार मुझे पूरी उम्मीद है कि 720 में से 720 नंबर आने के चांसेस लगभग किसी बच्चे के नहीं है। कुछ बच्चे हैं जो 715 तक ला सकते हैं और ये ये अनुमान है क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बच्चे ने गड़बड़ कर रखी है, केमिस्ट्री में कुछ नहीं, किसी ने फिजिक्स में, लेकिन गड़बड़ है कहीं ना कहीं पे। तो ये 715 नंबर इस बार का मेरे हिसाब से सबसे टॉपर का नंबर होगा, 720 इस बार टॉपर नहीं जाएगा। दूसरी बात, जो सबसे कम नंबर माना जा सकता है जिसपे सिलेक्शन हो सकता है वो कट ऑफ मेरे हिसाब से 590-95 के आसपास हो सकता है। 590 से 560 के, सॉरी 590 से लेकर 600 नंबर नंबर तक का जो बच्चा है ऑल इंडिया कोटा का, उसे गवर्नमेंट सीट मिल सकती है। अगर आप ओबीसी से हैं तो 10 नंबर और कम कर लीजिए, अगर आप एसटी एससी से हैं तो 50 नंबर और कम कर लीजिए। ऑल इंडिया कोटा से इतना ही आपके वेटेजेस हो सकते हैं। आरक्षण के आधार पर बहुत सारी चीजें ऊपर नीचे अप डाउन हर साल होती हैं, तो उस पर कयास लगा पाना बहुत मुश्किल होता है, बहुत इतना आसान भी नहीं है। लेकिन क्योंकि वो अगर गलत हो भी गया ना तब भी कोई किसी को खास फर्क नहीं पड़ता। पर ये जो कट ऑफ है, ऑल इंडिया कट ऑफ, ये देखा जाता है और ये लगभग लगभग अगर मैं जितना परसेंट श्योर हूं, जितनी चीजें मैंने पढ़ी है, सीखी है, समझी है, वो इस परसेंट के आसपास ही 590 से 690 नब्बे तक अगर आपके आ रहे हैं तो ऑल इंडिया कोटा पे अच्छे कॉलेज मिल सकते हैं। फिर अगर आप यूपी बिहार में हैं तो आपका नंबर थोड़ा सा आपको बढ़ाना पड़ सकता है। अगर छत्तीसगढ़ बाकी जगह पे है तो ये कुछ जो कम कट ऑफ वाले जो राज्य हैं उनमें से 560 570 तक जा सकता है, ठीक है। और बाकी जो स्टेट जहां पर ज्यादा जा सकता है वो 605 610 इससे ऊपर नहीं जाएगा। ये अंतिम कट ऑफ इतना ही हो सकता है। पेपर चूंकि आसान आया था इसलिए इस साल कट ऑफ थोड़े से बढ़ने के चांसेस है। पिछले साल 590 के आसपास, 580 के आसपास गया था, इस बार बढ़ने के चांसेस है 600 के आसपास हम एक बेंच मार्क्स मार के चलते हैं। तो अगर इतने पे आपके आए हैं तो आप श्योर हैं कि आपके सिलेक्शन हो जाएंगे। फिजिकल हैंडीकैप में है तो मिनिमम कम से कम 250-300 नंबर तो एटलीस्ट लाना ही होगा, तभी आपके सही जगह पे होंगे। एसटी एससी पे है तो 480 490 के ऊपर नंबर आपके चांस मॉप अप राउंड तक आप जा सकते हैं, रुक सकते हैं, मॉप अप राउंड तक आपको सिलेक्शन की उम्मीद हो सकती है। पर अगर आप एसटी एससी कैटेगरी से नहीं है, 400 के 80 470 के आसपास नंबर नहीं है, आप फिजिकल हैंडीकैप नहीं है, आपके 300 के ऊपर नंबर नहीं है, आप जनरल कैटेगरी से हैं और अगर आपके 570 580 के आसपास के नंबर नहीं है तो रुकने का कोई मसला ही नहीं होता, आपको नेक्स्ट ईयर 2024 की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए।
तो ये एक छोटा सा एक, एक शॉर्ट था, एक तरीका था जो मैंने आपको बताया कि NEET 2023 का जो cut off है वो 590 से 600 के बीच में आ सकता है और इसी के बीच में सिलेक्शन होगा आपका। अब इसके अलावा और अगर डिटेल में इतने नंबर पे कौन सा कॉलेजेस मिलेंगे, इस नंबर पे क्या कॉलेज मिलेगा, आप ये अगर जानना चाहते हैं कमेंट सेक्शन पे आप मुझे बताएं। अगर आपको और भी कोई क्वेश्चन है NEET से रिलेटेड, 2023 से रिलेटेड या फिर काउंसिलिंग, काउंसलिंग से संबंधित या किसी भी चीज से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है NEET से संबंधित, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं उस पर वीडियो बनाकर आपको आपके सभी प्रश्नों की समाधान करूंगा। तो इस बार बेटा 590 से लेकर 600 नंबर तक का एक बेंचमार्क अपन सेट है, देखते हैं कितना हद तक ये सब सही होता है। Thank you so much बेटा, अपना बहुत ध्यान रखें, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और अपना ध्यान जरूर रखें क्योंकि आपको अब ये एक्सेप्ट करना है कि 2023 में अगर सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो हमें 2024 के लिए मेहनत करनी है। Thank you so much बेटा, अपना बहुत ध्यान रखें, love you all, bye bye.